अभी तक हमने अभाज्य गुणनखंड के द्वारा वर्गमूल निकालना सीख लिया है, साथ ही इस पर आधारित प्रश्नावली को भी बना लिया है। आइए कुछ विशेष प्रकार के प्रश्नों पर अब हम लोग हल करने की कोशिश करते हैं। पहला ये प्रश्न है, ये वर्गमूल निकालना है एक जोड़ तीन जोड़ पाँच जोड़ सात जोड़ नौ जोड़ ग्यारह जोड़ तेरह जोड़ पंद्रह जोड़ सत्रह, इसका वर्गमूल निकालना है। तो देखने से तो बहुत लंबा लग रहा है, इतने सारे अंकों को जोड़ना होगा, इतने सारे संख्याओं को जोड़ना होगा और वर्गमूल निकालना होगा। लेकिन आपको अगर प्रतिरूप इसका याद हो तो ये तुरंत निकल जाएगा। ये क्या है? ये लगातार विषम संख्याओं का योग है। तो प्रतिरूप क्या होता था, थोड़ा याद कीजिए। जी हाँ, इसको हम गिनते हैं, ये कितने लगातार विषम संख्याएं हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो प्रतिरूप क्या था? ये हो जाता था जितनी संख्याएं हैं उसका वर्ग। तो ये नौ है तो नौ का वर्ग हो गया। इसे हम लिख सकते हैं नौ का वर्ग अर्थात नौ गुना नौ। अब ये देखिए नौ का जोड़ा बन जा रहा है और इसका वर्गमूल निकालना है तो इसका वर्गमूल हो गया नौ। अब हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, वो भी थोड़ा सा इसी तरह का ट्रिकी है। ये है पच्चीस जोड़ नौ घटाओ तीस। इसे क्या हम इस तरह से लिख सकते हैं? पांच स्क्वायर पांच का वर्ग जोड़ तीन का वर्ग, ये घटाओ दो गुना पांच गुना तीन। याद कीजिए ये किस सर्वसमिका पर आधारित है? A square plus B square minus two A B. ये क्या होता था? ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो हम यहां लिख सकते हैं पांच घटाओ तीन का वर्ग, तो ये हो गया हमारा दो का वर्ग अर्थात दो गुना दो का वर्गमूल। तो ये एक जोड़ा है, एक युग्म है, तो इसका वर्गमूल हो गया दो। अब प्रश्न संख्या तीन देखते हैं।
प्रश्न संख्या तीन है, चार का वर्ग जोड़ पांच का वर्ग जोड़ बीस का वर्ग, और इसका वर्गमूल निकालना है। तो ये सारे का वर्गमूल निकाल के क्या करेंगे, आ, क्या ये हम हल करेंगे? नहीं, इस इसका भी प्रतिरूप था, आप याद कीजिए क्या प्रतिरूप था, थोड़ा गौर कीजिए। चार और पांच क्या है? लगातार संख्याएं हैं, क्रमागत संख्याएं हैं, और ये बीस क्या है? इन दोनों संख्याओं का गुणनफल है। तो हमारा प्रतिरूप क्या था? ये किसके बराबर होता था? ये जो अगली संख्या है, ये ये गुणनफल का अगली संख्या, इसका वर्ग, ये 20 था तो 21 का वर्ग। तो ये क्या हो गया? इक्कीस गुना इक्कीस, इक्कीस गुना इक्कीस। तो ये ये युग्म हो गया, एक जोड़ा हो गया, और इसका वर्गमूल निकालना है तो इसका वर्गमूल हो गया 21। अब एक चौथा नंबर प्रश्न लेते हैं। ये है आ, इस तरह से है, वर्गमूल निकालना है, और ये है, फिर से ये वर्गमूल है, ये 16 का वर्गमूल है, और ये जोड़ है 21 का। आइए इसे हल करते हैं। तो सबसे पहले ये अंदर जो वर्गमूल है ब्रैकेट में, इसे निकालते हैं। ये 16 का वर्गमूल, तो ये 16 का वर्गमूल हम लोग जानते हैं कितना होता है, चार, और जोड़ यहाँ 21 है। तो अब क्या हो गया, ये चार और 21 25, तो ये हो गया 25 का वर्गमूल। और हम लोग 25 को लिख सकते हैं पांच गुना पांच, तो हमारा वर्गमूल आ गया पांच। अगला प्रश्न है, उस वर्ग का क्षेत्रफल निकालें जिसकी भुजा उस समकोण त्रिभुज के कर्ण के बराबर हो जिसका आधार 6 सेंटीमीटर और लंब 8 सेंटीमीटर हो। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करेंगे, त्रिभुज का कर्ण निकालेंगे। तो अगर ये त्रिभुज इस तरह का है, ए बी सी और ये नब्बे डिग्री, तो ये हमारा दिया हुआ है आधार 6 और ये 8। तो हम एसी निकालेंगे अभी, आ, ये कर्ण एसी, तो ये आ, समकोण त्रिभुज समकोण त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार हम जानते हैं A C square equal to A B square plus B C square, या ए सी स्क्वायर, ए बी हमारा दिया हुआ है आठ, आठ का वर्ग और ये छः, छः का वर्ग, तो ये हो गया चौंसठ और छत्तीस और इसे जोड़ेंगे तो एक सौ, या ए सी बराबर सौ का वर्गमूल। तो सौ का वर्गमूल हम सबसे पहले सौ का अभाज्य गुणनखंड करते हैं। दो से ये होगा पचास बार में गया और फिर दो से पच्चीस और फिर पाँच से पाँच बार में, तो यहाँ ये हो गया दो गुना दो गुना पाँच गुना पाँच। तो ये देखिए दो युग्म बन रहा है, एक ये एक ये, तो हमारा वर्गमूल हो जाएगा दो गुना पाँच अर्थात दस। तो एसी हमारा निकल गया दस। एसी क्या है? इस समकोण त्रिभुज का कर्ण है, तो वर्ग की जो भुजा है वो उस कर्ण के बराबर है, इसलिए वर्ग की भुजा बराबर त्रिभुज का कर्ण, त्रिभुज का कर्ण अर्थात ये कितना है दस, और वर्ग का क्षेत्रफल ये हम लोग जानते हैं, ये होता है भुजा का वर्ग। तो भुजा कितना है दस, तो दस का वर्ग यानी दस का वर्ग क्या होगा एक सौ वर्ग सेंटीमीटर।